Hello everyone, welcome to jharkhand ki Jhalli vlogs। आपका मेरे चैनल में स्वागत है। I hope आप सब अच्छे होंगे, मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो मैं आज आपके लिए एक सिंपल saree draping ट्रिक्स लेके आई हूँ, टिप्स लेके आई हूँ। I hope आपको अच्छा लगेगा। जो beginners हैं और जिनको साड़ी पहनना बिल्कुल भी नहीं आता है उनके लिए एक बिल्कुल इजी स्टाइल का साड़ी पहनने का लेके आई हूँ मैं वीडियो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड। और उससे पहले मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा।
सो गाइस, सबसे पहले ब्लाउज़ और पेटीकोट पहन लेंगे और साड़ी लेंगे। तो साड़ी को हम अपने कमर के पास से टक करना स्टार्ट नहीं करेंगे, जो अब मैं दिखा रही हूँ आपको अपने साड़ी को बेली बटन के पास से टक करना स्टार्ट करना है, क्योंकि अगर आप इस कमर के पास से करेंगे तो आपको चलने में परेशानी होगी, वो पेटीकोट आपके पैर में उलझेगा और फिर आप चल नहीं पाएंगे। इसलिए देखिए मैं बेली बटन के पास से टक कर रही हूँ। और अगर आप हील्स पहनती हैं तो पहले आप हील्स पहन लें और फिर साड़ी टक करना स्टार्ट करें। देखिए, और साड़ी को टक करने के बाद एक राउंड आपको पीछे से घूम जाना है और साड़ी को चारों तरफ से बिल्कुल अच्छी तरह से टक कर लेना है ताकि आपकी, आपका साड़ी खुले ना आगे और पीछे की तरफ। देखिए बिल्कुल अच्छी तरह से मैंने टक कर लिया है। और टक करने के बाद हम ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट तरीके से टक कर लेंगे। और टक करने के बाद हम अपना जो आंचल है उस आंचल को हम उठाएंगे और उठा के और उसको पीछे की तरफ से घुमा के सामने लेके आएंगे। और सामने ले आने के बाद उसकी एक रफली प्लीट्स कर लेंगे और इस प्लीट्स को हम अपने शोल्डर के ऊपर रख लेंगे। और ध्यान रखेंगे कि जो प्लीट्स हम शोल्डर के ऊपर रख रहे हैं वो नी लेंथ से नीचे आनी चाहिए, ताकि तभी आप अगर हाइट की छोटी हैं तो आप थोड़ी सी लंबी लगेंगी और ये नी लेंथ से नीचे प्लीट्स बहुत ही अच्छा लगता है, साड़ी का फिगर बहुत अच्छा देता है, लुक बहुत अच्छा देता है। तो अभी हम सामने के सामने का प्लीट्स बनाएंगे। तो हमको सामने की प्लीट्स बनाने के लिए देखिए राइट साइड से भी और लेफ्ट साइड से भी हम लोगों को एक एक बीता हाथ से नाप कर छोड़ देना है साड़ी। देखिए मैं अभी नाप के दिखा रही हूँ आपको, इतना सारा साड़ी छोड़ देना है। और उसके बाद एक क्लीन क्लीन प्लीट्स हमको अपने फिंगर में साड़ी को आ, लगा के और प्लीट्स क्लीन क्लीन, बिल्कुल आसान है ये करना, प्लीट्स बनाना है। तो ये देखिए मैं धीरे धीरे करके सारी प्लीट्स बना रही हूँ। आप भी इसी तरह सारी प्लीट्स बना सकते हैं, बहुत ही आसान है ये प्लीट्स बनाना और इस प्लीट्स को बनाने में कोई भी परेशानी नहीं आती है। तो ये देखिए मैंने ये सारी प्लीट्स बना ली है और अब हम इसको सामने की तरफ करके और सारी साड़ी की सारी प्लीट्स को थोड़ा सा झाड़ देंगे, नीचे की तरफ इसको थोड़ा सा झाड़ेंगे ताकि जो भी इधर उधर प्लीट्स अटकी हुई है वो अरेंज हो जाए। तो उसके बाद हम उसको एक एक प्लीट्स को पकड़कर और उसको अरेंज करेंगे अच्छी तरह से, बिल्कुल क्लीन प्लीट्स होनी चाहिए। ये देखिए मैंने उसको अरेंज कर लिया और इस तरह करके थोड़ा सा झाड़ देने से जो प्लीट्स अंदर की तरफ हो गई हैं वो सामने की तरफ बाहर निकल आएगी। और इसके बाद हम इसको अपने पेटीकोट में टक कर देंगे अच्छी तरह से। और इसके बाद का स्टाइल आपको बहुत ही जो बहुत बिगिनर्स हैं और जिनको जिनको अच्छा नहीं लगता है साड़ी पहनने के लिए, तो वो देखिए ये जो इधर का बचा हुआ हिस्सा है इसको हम क्या करेंगे, अपने प्लीट्स के नीचे से हाथ डालकर, ये देखिए बिल्कुल आसान है हाथ डालना, इधर लेफ्ट साइड से हाथ डालिए और राइट साइड से हाथ डालिए और लेफ्ट साइड की तरफ बाहर निकाल के, और जो एक्स्ट्रा साड़ी है उसको उस साइड से अंदर की तरफ से निकाल लीजिए। और ये देखिए ये वाला जितना भी आप खींचिएगा उतना ज़्यादा ये बिल्कुल अच्छा सोवर लुक देगा। ये देखिए आपका ये कमर के पास कितना चिपका हुआ है और कितना अच्छा आपके कमर को शेप दे रहा है। वो जो साड़ी एक्स्ट्रा था वो उधर से निकाले थे हम लोग, तो उसको इसको पेटीकोट में अच्छी तरह से टक कर देंगे। और उसके बाद ये जो बची हुई साड़ी है इसको अंदर की तरफ वहाँ पर ही टक कर लेंगे, ताकि ये तो दिखेगा नहीं क्योंकि जब हम प्लीट्स बनाएंगे तो वो ढक जाएगा। तो चलिए अब हम लोग ऊपर की प्लीट ऊपर की प्लीट्स बनाते हैं। तो उसके लिए आपको अपने फिंगर से ये देखिए इस तरह करके फिंगर में साड़ी को पकड़नी है और आगे पीछे आगे पीछे करके क्लीन क्लीन प्लीट्स बना लेनी है। तो ये देखिए मैं बना के आपको दिखा रही हूँ कितनी क्लीन प्लीट्स है और इस तरह करके प्लीट्स बना लेंगे। अगर आपकी छोटी प्लीट्स हो रही है तो एक प्लीट्स पूरा नहीं पड़ रहा है तो थोड़ा सा छोड़ के और उसको अरेंज कर लेंगे। ये देखिए कितनी अच्छी तरह से ये प्लीट्स अरेंज हो गई हैं। अब हम इसको अपने नीचे की तरफ हर एक प्लीट्स को अरेंज करके और अपने शोल्डर पे रख के पिनअप कर लेंगे। तो ये देखिए इसको धीरे-धीरे एक एक प्लीट्स को पकड़ के और अरेंज कर लीजिए। और उसके बाद एक बार अरेंज करने से थोड़ा सा और साड़ी बचा हुआ है तो इसको वहाँ पर पकड़ के और नीचे की तरफ और एक बार अरेंज कर लीजिए। और उसी तरह जितनी भी प्लीट्स ऊपर में बनी हुई हैं उन्हीं सारी प्लीट्स को आप एक एक करके पकड़ लीजिए और जो पहले से प्लीट्स बना हुआ है उसी को लीजिएगा, बाकी एक्स्ट्रा साड़ी को छोड़ते हुए चलिएगा, तभी एक क्लीन प्लीट्स बन के तैयार होगी। तो ये देखिए सारी की सारी क्लीन प्लीट्स बन के तैयार हो गई है और अब आप इसको शोल्डर पर रख के पिनअप कर सकते हैं। ये देखिए मैंने इसको अभी अब शोल्डर पर रखूँगी मैं इसको और इसको अच्छे से पिन कर लूँगी। ये देखिए यहाँ पर हम लोगों को अच्छे से पिन कर लेना है। अभी मैं अपना टॉप खोल के और ब्लाउज़ में इसको पिन अप कर रही थी। तो ये देखिए मैंने आपको पिन करके दिखाया और जो सामने के जो प्लीट्स हैं उसको थोड़ा-थोड़ा अरेंज कर लेंगे। और ये देखिए कमर के पास कितना अच्छा सा अरेंज लुक आया है, ताकि आप, क्योंकि आपने उधर से जो खींच के निकाला था उसकी वजह से। और अभी आप कमर के प्लीट्स में एक आ, सेफ्टी पिन लगा लेंगे, ताकि आप अगर सो के भी उठिएगा तो आप पूरा दिन साड़ी को आपको फिर से अरेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इसलिए आप कमर के पास एक पिन लगा सकते हैं। तो ये देखिए फाइनली आप कितना अच्छा लुक दे रहा है साड़ी, आ, सभी तरफ से बिल्कुल अच्छी तरह से पिन और अरेंज्ड है।
और कमर के पास देखिए कितना टाइट बिल्कुल बॉलीवुड स्टाइल में लग रहा है देखने में। आपका फिगर इससे भी अच्छा लगेगा अगर आप थोड़ी मोटी हैं, जैसे मैं हल्की फुल्की मोटी हूँ, हेल्दी हूँ, तो आपको मेरा फिगर उतना ज़्यादा मोटा नहीं लग लग रहा होगा, क्योंकि कमर के पास जो हमने वो ट्रिक अपनाई थी ना प्लीट्स के नीचे से निकाल के, तो इससे ये देखिए एक बहुत ही सोवर लुक देता है। तो आई होप आपको ये अच्छा लगा होगा और अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा और कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा कि मेरा ये saree draping स्टाइल आपको कैसा लगा। Thank you, thank you for watching.